अब शैन्ती, आज पात जन्वरी दो हजार बाविस के परमातम मधूर महवाख्य है, मुरली का टाइटल है, मीठे बच्चे, तुम्हें अभी नया जीवन मिला है, पुराना जीवन बदल गया है, क्योंकि तुम अब इश्वरिय संतान बने हो, तुम्हारी प्रीत एक बाप स है, सुसकर रहे हैं सभी बाबा से अपनी प्रीत को, है हां जी बाबा, आज का प्रश्न है, ब्रामन सो देवता बनने वाले है, उनकी मुख्य निशानी क्या होगी, बाबा उत्तर देते है, वह ब्रम्हा की मुख्वन शावली ब्रामन सभी एक मत वाले होंगे, उनमें कोई भी मत भेद नहीं हो सकता, आपस में फुट नहीं पड़ सकती, लौकिक में जो ब्रामन कहलाते हैं, उनमें तो अनेक मत होती है, कोई अपने को पुष्करनी कहलाते, कोई सारसिध कहलाते, तुम ब्रामन एक बाब की मत से देवता बनते हो, हम कौन से ब्रामन है, ब्रम्हा म देवताओं में कभी फूट नहीं पड़ती, ववनहार देवताएं हैं, वे सदा स्मृति में रहे, एक दूसरे को आदर दे, रस्पेक्ट दे, अन्स अभी ऐसे ही, है हाजी बाबा, आज का गीत है, जिस दिन से मिले हम तुम, ओम, शांती, जिब जीवात्मा और परमात्मा अत्वा बच्चे और बाब मिलते हैं, तो नई परीट हो जाती है, क्योंकि और संग परीट टूट जाती है, जैसे कन्या की पहले तो पियर घर से प्रीत होती है, सगाई होने से नई प्रीत जूटती है, उनके लिए सारा ससुर घर नया होता है नई दुनिया की नई प्रीत जूटती है, तो सारे नई परिवाद से प्रीत जूट जाती है अब गायन भी है, आत्माय परमात्मा अलग रहे बहुकाल, यह सुन्दर मेला है न नया, यह घर नया, यह संबंध नया, तुम जानते हो हम हैं ब्रम्हा कुमार और ब्रम्हा कुमारिया, शुद्र कुमार और शुद्र कुमारिया भी नहीं है, ब्रम्हा और ब्रम्हा कुमार कुमारिया का आपस में कितना लव है क्योंकि यह हो गए इश्वर ये संतान सबी कौन है हम इश्वर ये संतान नशाचड़ा जिनको नशाचड़ा हाद उपर करें इश्वर तो है निराकार उनके साथ लव तो साकार में चाहिए निराकार को कैसे लव करेंगे? आत्मा शरीर से अलग हो जाती है तो लव नहीं होता. कि वर्ट? अत्मिक स्थिती में होती है न तब तो. आत्मा और परमात्मा जब साकार में मिले तब सनह हो न? निराकार रूप में भलगाते रहते हैं. तुम मात पिता हम बालत ते रहे, तुमरी क्रुपा से सुख घने रहे, परन्तु अनुपूती नहीं हुई न? तुम आओ, तो तुम्हारी क्रुपा से हमको सुख घने रहे मिले, पुकारते आये न ऐसे. पतीत पावन आओ, लाते हैं न? आया है न सभी ने? कहें हाँ जी बाबा, मारी पुकार सुख कर ही तो बाबा आया है, सुख धाम, भारती तो था न? वरोबर भारत महान था, तो अत्हा सुख था, उनका नाम था सुख धाम, और अभी भारती क्या बन गया है? सुख धाम, और जहां आत्माय रहती है, वह है शान्ती धाम, बहां तो आत्माय पवित्र ही रहती है, अब पवित्र कोई आत्मा रह नहीं सकती, तुमको अब बाब मिला है, तो नया जीवन मिला है, पुराना जीवन बदल, अब नया जीवन बना रहे है, अपने बाब से ब भारत में ही होते है, स्वर्ग में, और शांती गनेरी होती है निर्वाण धाम में, जहां तुम्हारा और हमारा घर है, तो समझाना चाहिए हम आत्माय शांती धाम की रहने वाली है, पाप भी वहां का रहने वाला है, वह हमारे मुवाफिक जनम्मरण के चक्रों में नहीं आते हैं, है वह भी आत्मा, परंतु परमात्मा है, परमधाम में रहने वाले हैं, हम आत्माई भी परमधाम में रहने वाले, परमपिता परमात्मा के बच्चे थे, और तो हम सब का वही है, घर भी सब को याद है कोई मरता है तो कहते है फलाना पार निर्वान गया घर है वानी से परेज थान सूरिय चांद की जहां बाबा कहते है सूरिय चांद की जहां गम नहीं हम वहां के रहवासी है सूरिय चांद महां गम नहीं करते परमदाम में तो अब बाबा को याद करते रहते हैं सबी जब बाब आते है तो नहीं बाते फिर से सुनाते है मनुष्य इस drama को जान जाए तो बोले हम जो कदम उठाते हैं second by second नया है बेहत का drama फिर टा रहता है तो बाप आकर नहीं बाते सुनाते हैं, तुम बच्चों को त्रिकाल दर्शी त्रिनेत्री बना रहा हूं, बाप ब्रम्हांड का मालिक है, तु त्रिलोकी का भी मालिक है न, क्योंकि तीनों ही लोगों की नौलेज देते हैं, तुम त्रिलोकी के मालिक नहीं बनते हो, तुम विश्व के महराजा, महरानी, विश्व के मालिक बनते हो, त्रिलोकी अर्था तीनों लोगों को जाना जाता है न, तीनों लोगों का मालिक तो एक शुबाबा ही है, न, मालिक तो एक लोक स्वर्ग का बनते हो, यह है नई-नई बाबा के बच्चे बनते हैं तो वर्सा लेने के लिए, सबी बाबा का वर्सा ले रहे है न, है हाँ जी बाबा, कोई को भी ये समझाना बड़ा सहज है, पूछो भगवान से तुम्हारा क्या संबंध है, भगवान तो है स्वर्ग का रचईता, आतपिता है, भगवान को कभी नर्क अत्वा दुखधाम का रचईता नहीं कहेंगे, परम्पिता परमात्मा ब्रम्हा द्वारा स्वर्ग की स्थापना करते है, जरूर नई दुनिया स्वर्ग ही रचेंगे, पर मात्मा ब्रह्मा द्वारा पहले ब्रामन धर्म रजते हैं, उनको राजयोग सिखलाते हैं, जो फिर ब्रामन सो देवता बनते हैं, तो ब्रह्मा द्वारा ब्रामन फिर विश्नु द्वारा दैवी धर्म होगा, इस समय तुम ब्रामन बनकर फिर क्षक्त्रिय भी बनते हो, विश्नु धरम में जाते हो अभी इश्वरिय धर्म अथवा ब्रामन धर्म में आये हो फिर भविश्य दैवी धरम में जाएंगे ब्रामन धरम भी चाहिए न। उनको वंच नहीं कहा जाता, मुख से कहते हैं तुम हमारे followers हो, वंच को तो वर्सा मिले न, यह तो तुम बच्चे जानते हो, दिन प्रति देन प्रम्हा मुख वंचावली की वृध्धी होती जाएगी, वीके बहुत होते जाएंगे, तो भी तो प्रैक्टिकल में देख रहे है न, जितने देवताय बनते होंगे उतने ब्राह्मन ज़रूर बनेंगे, परम्पिता, परमात्मा, ब्रम्हा द्वारा मनुष्यों को ब्राह्मन सो देवता बनाते हैं, तो जरूर स्वर्ग के मालिक होंगे न, उनके लिए ही गायन है, मनुष्य से देवता की ये करत यह बाबा आकर नई नई बाते सुनाते हैं। नई दुनिया के लिए नई बाते हुने कारण, शास्त्रों में कहां भी यह बाते नहिं हैं। इसलिए मनूश्य मौज से हैं। तुमहारी यह है इश्वरिय सब्प्रदाए। परन्तु चो इश्वर ये संतान बन कर फिर इश्वर को फार्गती दे देते हैं, वह फिर आसुरी सब्प्रताय बन पड़ते हैं। एक बारी मम्मा बाबा कहा, ज्यान सुना, तो उनको वर्सा जरूर मिलेगा। मम्मा बाबा कहते रहते हैं, दिखते भी है पिता श्री, मातेश्वरी, प्रजापिता ब्रम्हा तो मशूर है न। शुबाबा तो नामी ग्रामी है ही, आत्मा कहती है गौड़ फादर, शुबाबा के लिपकारती है न। ऐसे। बाब कहते है, मैं पहले-पहले प्रजापिता ब्रम्हा को अडॉप्ट करता हूँ, यह ब्रम्हा की अडॉप्शन सब ब्रामन है, शुबाबा ब्रम्हा बाबा को अडॉप्ट करते है और फिर ब्रम्हा के मुख से हमें शुबाबा ने अपना बनाया था, फिर ब्रम्हा ब बाबा ने एजॉप्ट किया ना अब ब्राह्मन बने तो नहीं रचना हुई ना जरूर बहुत होंगे इतने सब विश्च से थोड़ी पैता हो सकते जाया भी चाता है प्रजापिता ब्रह्मा और जटमबा ब्रह्मा भी एक विश्नु भी एक लक्ष्मी नारायन भी एक जगत अमबा भी एक होती है इन ही फीचर्स वाला फिर कभी नहीं यही सेम फीचर्स वाला फिर कभी नहीं देखेंगे बाबा कहते हैं यह भी वंडर है हर एक आत्मा के 84 जनम होते हैं परंतु हर जनम में फीचर्स भी चेंज हो जाते हैं एक मनुष्य फिर गल्प बाद ही उसी फ पीचर में उबहू कल्बबाद 5000 साल के बाद यहां दो इखी को बहुत फीचर में बना देते हैं यहां बहुतों के नाम राधे कृष्ण है परन तो समझते थोड़े ही है राधे कृष्ण तो स्वर्ग की फर्स्ट फ्रिंस प्रिंसेस का नाम है हम तो पतीत है हम कैसे यह नाम रख सकते है तो शिव बाबा इह नई नई बाते सुनाते है नई दुनिया के लिए यह नई बाते नया ग्यान है बाब कहते हैं, हमने ही कल्प पहले भी नई बाते सुनाई थी, अब फिर सुना रहे हैं, तुम अभी सुन रहे हो, तुम देवी देवता बन जाएंगे, तो फिर यह ज्ञान खलास हो जाएगा, इतनी उंची चड़ाई है, यह भी गाया हुआ है, आश्यर्यवत अपने बाब के बननती, सुननती, औरों को सुनावनती, फिर भी अभी माया भागनती हो जाते है, रैसे जनम से माया के संख थे न, तो माया कैसे छोड़ेगी, फिर किसको यह भी कहने सकते कि बिके के पास चलो, फुदी छूट गए तो दूसरों को कैसे कहेंगे न, यह भी ड्रामा में बहुत आते हैं और जाते रहेंगे, उससे हमारी स्थेती डिस्टरब न हो, न हमारा कोई संकल्प विकल्प चले, कि ड्रामा में हर एक का पार्ट है न, कि में बैठे हुए भी माया से आरकर भागनती हो गए, सुर्ग में तो आएंगे, जैसा पुरुशार्थ किया है, वैस पद पाएंगे, अपने लिए वा अपने संबंधी आधी के लिए कोई पूछे तो पता सकते है, खुद भी समझ सकते है कि इस हालत में क्या पद होका, पाप बैठ समझाते है, दहली में सब धर्मों की कॉन्फरेंस होती है, अब कॉन्फरेंस करते है कि सृष्टी पर शांत के कैसे स्थापन हो, या आपस में मिलकर एक जैसे कैसे हो जाएं, एक तो होने सके, अर्ग की गॉन्फरेंस है, परंतो उनको तो पता नहीं है कि धर्म नंबरवार कैसे है, नेंवार धर्म कौन सा है, जिस जिस ने धर्म स्थापन किया, वह हैreligious हेट आए, जैसे चीफ मिनिस्ट्र की खॉनफरेंस होती है, तो उसमें इलेक्टर वा जज अधि नहीं आ सकते. गुवर्नर्स की आपस में कॉन्फरेंस होगी, तो गुवर्नर्स ही आएंगे. करके गवर्नर अपने प्राइवेट सेकरेटरी अधि को साथ में ले आए. विचार करना चाहिए कि यह सब धर्म नंबर बार कैसे स्थापट होते है, सबसे बड़ा धर्म कौन सा है, बोलो, सबसे पुराना धर्म ही सबसे बड़ा होगा न, सबसे पुराना धर्म कौन सा है, जो भी प्रायोलोग हो गया, अधिस नातन तो देवी देवत्य धर्म यह था न? उस धर्म का head कहां है? वह दर्म किस ने स्थापन किया? प्रिश्न तो हवी है नहीं, नहीं तो फिर कृष्ण को मानने वाले चाहिए, वह है वळभाचारी, जरूर हमारा देवी देवत्य धर्म था। वह फिर हिंदु धर्म कह देते हैं परंतु Hindu dhamव तो है यह नहीं कुछ दुंके द्धर्म का धर्म-स्थापक कौन है नए रहेंगे पता नहीं कि हुआ द्रम अभी कोई है ही नहीं तो धर्मों के'क ahead आने चाहिए सामें भल सेक्रेटरी आधो को भी ले आए मुख्य धर्म तो है ही यह धर्म तो है ही, उनके heads चाहिए, देवी देवता का head कौन है, बाब आज बार बार पूछ रहा है, पूछना चाहिए ऐसे, जरेकली नहीं बताना चाहिए, पूछना चाहिए, जाते तो है Godage of Knowledge, सरस्वती, प्रेजापिता, ब्रह्मा, तो जरूर यही बड़े होंगे, वह संग्जेंगे ब्रह्मा से ब्रामन धर्म हुआ, पर यह नहीं जानते कि यह ब्रामनों को कैसे पढ़ा कर देवता बनाते हैं, वह ब्रामन लोग भी कहते हैं, हम ब्रह्मा की संतान हैं, पर यह नहीं जानते, फिर ब्रामनों में भी कोई पुषकरी, कोई सारसथी, कोई कैसे यहां तो ब्रह्मा के बच्चे ब्रामन ही ब्रामन है, सबी ब्रह्मा के बच्चे कौन है, ब्रामन ही ब्रामन, और कोई फूट इनमें पढ़ती ही नहीं है, दूसरे ब्रामनों में फूट पढ़ती है, इनमें नहीं पढ़ती है, नगभी देवताओं में फूट पढ़ती है, यहीं से देवताइगुनिया देवताइग संस्कार में इमर्ज करते हो जाता है सूर्य वन्षी मत भेद की बात नहीं तो बाप से तो तुम नै-नै बाते सुनते हो न कोई गाते गीत नहीं गाते न बबाब कहते हैं नौलेज देते हैं तो नए प्रकार की है न नौलेज सारे स्रुष्टी का चक्र की नौलेज देते हैं जो धारंड करनी है ऐसा जो बाप-टीचर गुरु उनको फार्कती दे बढ़ाई थोड़ी छोड़ देना चाहिए ना उन्चा बाप टीचर गुरू है तो उनको कभी फार्कती देने का संकल्प भी आना चाहिए? नहीं न? बढ़ाई छोड़ी गोया बाप को छोड़ा स्टूड़न नहीं तो बैच्चे भी नहीं बाप को छोड़ा गोया वर्से को गवाया पतीत पावन एक ही बाप है बाप कहते हैं अब कयामत का समय है सब को वापस जाना है हिसाब किताब चुक्तू कर यहीं चुक्तू करके सभी को वापस जाना है सोना आग में डालते है तो बावा कहते है सोना आग में डालते है तो क्या हो जाता है प्योर हो जाता है अब आप तो सारी दुनिया को लगनी है परन्तु इस आग में पावन नहीं हो सकेंगे इसमें योग बल की बात है, साकारी आग में पावन थोड़ी होगे, योग के बल से, योग की जोला मुखी आग से, योग की तपत से पावन मनेंगे, या तो फिर सजाए खाकर शरीर छोड़ेंगे, हिसाब किताब चुक्तू होगा, पाप का हिसाब किताब चुक्तू कर फिर पावन ह कर वापस जाना है वापस जाने का भी समय है महाभारत की लड़ाई भी है फुली भी मनाते है रावन राज्य खतम हो जाना है फिर राम राज्य में तो बहुत थोड़ी होते है अभी रावन राज्य में तो बहुत है यह सब आत्माई कहां जाएंगी जरूर अलिबरेटर भी पाप कहते हैं, मैं सब को ले जाओंगा, सब की जोती जगा कर ले जाओंगा, फिर उन्हों को अपना अपना पार्ट बजाना है, तुम जानते हो हम देवी देवता धरम में आएंगे, मुक्ती धाम में जाकर फिर वापस चले जाएंगे, 84 जनम भोगेंगे, सुर्यवन्षी चंत्रवन्षी बनेंगे, सारा चक्र बुथी में आ गया है, आत्मा बता सकती है कि आओ तो हम आपको शुबाबा का उक्यूपेशन बताए, बच्चों के सिवय तो कोई बता न सके न, वह कहेंगे परमात्मा तो निराकार है, उनका फिर उ द्रामनी होती है इस समय, वो सोचेंगे उनका क्या उक्यूपेशन है, रन्तु पतीत से पावन बनाने का काम तो एक शुबाबा का ही है, दुन्या में और कोई नहीं कर सकता ही, अरे वह पतीत पावन है, तो जरूर पावन बनाने उनको आना है न, कैसे राजयोग सिखलाते है, ब्रम्हा द्वारा कैसे देवी देवता धरम की स्थापना होती है, वह हम बता सकते है, तो बाबा बैट सब बाते समझाते है, बच्चों कोई समझाएंगे न, कल पहले जिनोंने पढ़ा है वह पढ़ते है, नहीं पढ़ सकते तो भागनती हो जाते है, नहीं बात नहीं फिर बाबा का हमेशा बच्चों पर लव रहता है विचारा फिर भी आकर बाप से पूरा वरसा ले बाबा की हमेशा नहम की भावना होती है करन्टु तकदीर में नहीं होगा तो क्या कर सकते है बाप का तो लव है न क्योंकि भक्ति मार्ग में भी बाप को बहुत याद करते हैं जो भी देवी देवता धरम वाले होंगे वह जरूर याद करते होंगे आधा कल्ब खूब याद करते हैं आत्माने सुख पाया है तो दुख में बाप को याद करेगी वो जास्ती भक्तिकर पुजारी से फिर पुज्य बनते हैं। जो देवी देवता थे, उनका ही सैप्लिंग लग रहा है। तो कॉन्फरेंस आधी जब कहां भी होती है, तो उनमें मुख्य धर्म वालों को बुलाना पड़े न। वीखे को बुलाएं तो वो पूरी राय देंगे। प्रजापिता ब्रम्हा के बच्चे ब्रम्हा कुमार कुमारीयों की पूरी राय दे सकते हैं। कि क्या करना है। तुम पीस चाहते हो, प्रंदु पीस तो निर्वान धाम में ही होती है न। अभी तो दुखधाम है, अनेक धर्म है, एक धर्म था तो सुक्षान्ती सब कुछ था, अभी यह मिनाश तो जरूर होगा, इसमें तो खुश होना चाहिए, स्वर्ग के गेट खुल रहे है, ऐसे ऐसे बच्चियों को समझाना पड़े, समझा? अच्छा, मीठे मीठे सिकिलदे बच्चों प्रती मातपिता बाब दादा का याद प्यार और गुड मॉनिंग, रुखानी बाब की रुखानी बच्चों को नमस्ते, अम रुखानी बच्चों की रुखानी मातपिता बाब दादा को याद प्यार गुड मॉनिंग और नमस्त बाबाबाबा शुक्रिया बाबा शुक्रिया भरना के लिए मुख्यसार है पहली पॉइंट कभी भी पाप को वा पढ़ाई को छोड़ वर्सा नहीं कवाना है एक मत हो रहना है दूसरी पॉइंट सजाओं से छुटने के लिए योगबल से पुराने सर्भ हसाब किताब तो है हां जी बाबा, आज का मीठा वर्दान है, प्रस्थी पन की स्मृति से निमित्त समझ हर कार्य करने वाले डबल लाइट भवर, इसका विशलेशन है, निमित्त पन का भाव बोज को सहज खतम कर देता है, मेरी जिम्मेवारी है, मेरे को ही संभालना है, मेरे को ही सोचना ह तो बोज होता है, जिम्मेवारी बाप की है और बाप ने ट्रस्टी अर्था निमित बनाया है, इस स्मृति से डबल लाइट बन उड़ती कला का अनुभव करते रहो, जहां मेरा है वहां बोज है, इसलिए कभी किसी भी कारिय में जब बोज महसूस हो, तो चेक करो, कि कहीं ग गलती से भी तेरे के बज़य मेरा आया, तो जमीला हो जाएगा, इसलिए सब कुछ बाबा का, मैं ट्रस्टी हूँ, तो आज का हमारा स्वमान भी लिखने के लिए और अप्यास करने के लिए है, मैं ट्रस्टी हूँ, अच्छा, आज का स्लोगन, हर बोल में आत्मिक भाव पर शुपभाव ना हो, तो कोई भी बोल व्यर्थ नहीं जा सकता, लवलीन स्थिति का अनुभव करने के लिए आज का पुरुशार्थ है, जैसे कोई सागर में समा जाए, तो उस समय सिवाय सागर के और कुछ नजर नहीं आएगा, ऐसे आप बच्चे सर्वगुनों के के सागर में सभी समाए रहें, आज इस स्वमान का अफ्यास करें और लिखें, मैं रस्थी हूं, रहस्ती नहीं, कैसे है सभी, रस्थी, सब कुछ बाबा का है, निमित्त बन कर संभाल रहा हूं, अच्छा, कम बोलो, धीरे बोलो, मीठा बोलो, सत्य बोलो, सोच समझ कर बोल निमित्त भाव, निर्मान भाव, निर्मल्वानी, ओम शाथी